हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो केएल राहुल को ना थर्ड टेस्ट से पहले ही कह दिया भाई चलो टाटा बाय बाय, होका गया। इंदौर में क्या करने की कोशिश कर दी डे वन और पहले ही घंटे से ऐसी पिच बनाना, तो कहीं ना कहीं इंडिया के जो फ़ैन है वो सोच रहे होंगे चलो भाई जो ये सीरीज़ है थोड़ी सी इक्वल आ गई है और इंटरेस्टिंग मुकाबला बन जाएगा। तो हम बात करें थर्ड टेस्ट जो कि इंदौर में चल रहा है और टॉस होता है, भारतीय टीम जीत के पहले बैटिंग करने का फैसला लेता है और एक और चौंकाने वाला फैसला कि केएल राहुल को रेस्ट दे दिया और काफ़ी टाइम बाद रेस्ट दिया गया उनको। और शुभमन गिल आते हैं, शुरुआत अच्छी होती है, 20-25 रन की पार्टनरशिप लगाते हैं, देन कुहनमैन का ओवर आता है और वो स्टंप कराते हैं भाई रोहित शर्मा को। क्या ज़रूरत थी आगे बढ़ने की भाई, अगर बढ़ रहे हो तो कम से कम पिच तक पहुंचो और लगाओ हिट यार, बॉल तक पहुंचते, और वो बॉल बहुत ज़्यादा टर्न हुई। एंड उसी ओवर में यहाँ पर वो सीधी बॉल रखते हैं शुभमन गिल को और वो टर्न होती है और स्लिप में जाके कैच चली जाती है। और पुजारा भाई साहब कहाँ आप इन पे जो प्रॉपर ऑफ स्पिन होती है वो नहीं समझ पाए, बॉल ज़्यादा टर्न कर गई तो वो पुजारा आउट होता है। जब इंडिया बैटिंग कर रहा होता है तब ऐसा लगता है कि बॉल जो ये पिच है ये बॉलिंग फ्रेंडली है, और जब ऑस्ट्रेलिया बैटिंग कर रहा होता है तब लगता है कि ये थोड़ी सी बैटिंग फ्रेंडली पिच है। और भारतीय टीम को 109 पे निपटा दिया। यहाँ पर कहीं ना कहीं पिच से मदद तो ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाजों ने ली है, वो तो डेफिनेटली है, बट यहाँ पर यहाँ की जो इंडिया की बल्लेबाजी है वो भी बहुत घटिया हुई है। यहाँ की जो आप मानोगे ना कि कई पिच तो कई विकेट तो इंडिया ने दिए हैं उनको, लाइक आप श्रेयस अय्यर का देख सकते हो, पुजारा का देख सकते हो, कोई अपनी अचीवमेंट से उन्होंने विकेट नहीं ली है, आप इजीली खेल सकते थे उनको, बट ऐसा नहीं हुआ। और के एस भरत से स्पिन ट्रैक नहीं हुई, अच्छी बैटिंग की के एस भरत ने, छक्के अच्छे लगाए, बट यहाँ पर वो सीधी बॉल नहीं खेल पाए और वही आउट हो गए। विराट कोहली से बहुत उम्मीद थी यार, मैं तो उनको प्लेयर टू पिक मैंने चुना था उनको कि हाँ मुझे लग रहा था कि जो विराट कोहली हैं कुछ ना कुछ अजीब करेंगे और कुछ ना सेंचुरी तो लगाएंगे आज कम से कम, बट ना भाई ना, ये सेंचुरी की पिच नहीं लगी। बट जैसे उस्मान ख्वाजा ने यहाँ खेला है तो एक अलग ही एक्सपेक्टेशन उन्होंने ला दी है कि हाँ उस्मान ख्वाजा ऐसा खेल सकते तो बाकी क्यों नहीं खेल सकते आप। जडेजा को पाँचवें नंबर पर आज प्रमोट किया गया और वो आज फेल कर गया। जो आपकी स्ट्रेटजी है वो आपकी हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट तो देगी नहीं ना, और 109 बहुत कम है भाई, कम से कम आप 200 सवा दो सौ लगाते कुछ फाइट मिलती, बट यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया मोर देन 40 की लीड पे है यहाँ पर। और मैं जहाँ तक मानता हूँ ना कम से कम 200 सवा दो सौ ऑस्ट्रेलिया कर लेगा कैसे ना कैसे करके, या फिर अगर पहले घंटे में ऑस्ट्रेलिया को निपटाते हैं तो 180 190 तक वो करके आउट हो जाएंगे मान लो। फिर इंडिया की बैटिंग आती है, 80-90 रन आप पहले पीछे हो, लीड नहीं है आपके पास, ट्रायल है और पहले वो लीड उतारोगे फिर आप उसको पूरा करोगे, तब देन आप आगे देखा जाएगा कि क्या करना है। देन यहाँ पर जो teamindia की बॉलिंग है, अक्षर पटेल को कहीं ना कहीं अक्षर पटेल ऑस्ट्रेलिया को कोई खास ट्रबल कर नहीं पाए, जो विकेट ले रहे जडेजा ले रहे। कल आते ही मैं चाहूँगा कि जैसे हैंड्सकॉम्ब है स्ट्राइक पे और कैमरन ग्रीन है, और अगर आते ही पहले स्ट्राइक लेते हैं इनकी तो भाई आउट होते ही नहीं, तो भारतीय के लिए ज़्यादा मुसीबतें बढ़ने वाली हैं, क्योंकि यहाँ पर जो भी टीम चौथी बल्लेबाजी करेगी ना, अगर आप वहाँ पर उनको 200 रन का भी टारगेट देते हैं अगर 200 रन का टारगेट देना तो इंडिया को कम से कम 300 रन यहाँ बनाने पड़ेंगे। अगर 300 रन के लिए एक शतक तो आपको यहाँ कम से कम चाहिए होगा या फिर दो से तीन हाफ सेंचुरी चाहिए होंगे, नहीं तो यहाँ पर teamindia ये मैच गंवा सकती है। और अगर ये मैच हारती है फिर चौथे मैच में ऑस्ट्रेलिया का जो कॉन्फिडेंस है वो थोड़ा सा हाई होगा, देन एक सीरीज़ लेवल होने के चांस बन सकते हैं। बट यहाँ से teamindia मेरे को नहीं लगता कि एक अच्छी फाइट देखने को मिले, मैं यही चाहूँगा। और ऐसा नहीं है कि ऑस्ट्रेलिया 40 रन की लीड पे है तो ऑस्ट्रेलिया ही जीतेगा। इस टाइम पे अगर हम बात करूँ तो ऑस्ट्रेलिया का पलड़ा भारी है, बट अगले 30-40 रन पे ऑस्ट्रेलिया को निपटा के लगाए 100-200 रन की पार्टनरशिप, देन इंडिया को मैं इस गेम में अहेड मानूंगा। बट यहाँ पर भारतीय बल्लेबाजों की गलती है, यहाँ पर गेंदबाजों की गलती भी यही है कि 14 रन पर दूसरा विकेट गिरता है। और इस सीरीज़ में जडेजा तीसरी बार गलती कर चुके हैं ये कि उनको अपने पैरों का ध्यान नहीं रहता और पैर की नोबल बहुत ज़्यादा करने लग गए हैं वो, और इस चीज़ पर काम करने की ज़रूरत है। और ऐसा ही शायद सिराज से भी होता, सिराज ने भी आउट किया था बट वो भी नो बॉल निकली और लबुशेन सिराज के साथ उलझते उलझते हुए दिखे। हमारे लिए पॉजिटिव न्यूज़ आज एक ये है कि जो रविचंद्रन अश्विन है वो रैंक नंबर वन पे आ चुके हैं, जो कि हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात है। बट रैंकिंग इतनी मायने नहीं रखती, ये सीरीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत कुछ स्टेक पे है और ये मैच भी बहुत ज़रूरी है। अगर तीसरा मैच जीतते हैं तो हम यहाँ पर एक वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल की ओर हमारा कदम बढ़ जाएगा। और साउथ अफ्रीका और वेस्ट इंडीज़ की भी काफ़ी अच्छी सीरीज़ चल रही है। पहला मैच 312 रन पहली इनिंग में साउथ अफ्रीका, दूसरे में 212 पे वेस्ट इंडीज़ से निपट जाती है। देन दूसरी इनिंग में वेस्ट इंडीज़ ने काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज़ कर दिया साउथ अफ्रीका के 49 पर 4 विकेट है, उसमें से दो विकेट आपके अल्जारी जोसेफ ने लिए हैं। तो यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग टेस्ट मैच चल रहा है भाई, टेस्ट मैच ही ऐसी चीज़ है। बट बांग्लादेश वर्सेस इंग्लैंड चल रहा है यहाँ पर। तो बांग्लादेश वर्सेस इंग्लैंड में बांग्लादेश को दो सौ पर निपटाया और डेविड मलान ने अच्छी बल्लेबाजी करी, शानदार शतक जड़ा उन्होंने, सारे रन तो लगभग उनके ही हैं। तो एक तरीके से अपने बलबूते पर अपनी टीम को जिताया उन्होंने। तो I hope आपको आप, आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छे लगे इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।